दोस्तों ये है Redmi का नया स्मार्टफोन जो कि एक बजट फोन है साले 6,000 का आपको मिल जाएगा काफी सस्ता है Redmi A1 पहले दोस्तों MI A1 आयता 5 साल पहले जिसका प्राइस तो 12-13,000 था लेकिन दोस्तों ये बजट फोन है दुबारा A1 आचुका है और दोस्तों का प्राइस जो है 6,000 है बॉक्स आपको कुछ इस तरह किसे मिल जाता है ये सारी स्पेसिफिकेशन मिल जाती है इस वीडियो में इसके अन्बॉक्सिंग करके आपको दिखाऊँगो दोस्तों इसके अंदर आपको फीचर्स कैसे मिलते है और आपको इसको खरीदना चाहिए और नहीं खरीदना चाहिए तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरू देखिएगा और एक लाइक भी जरू कर दीजिए चलिए अन्बॉक्स करते हैं इसको तो जैसे आप अन्बॉक्स करते हैं से पहले आपको मिल जाता है फोन एक रैपर के अंदर डिटेल लुक हम अभी देखेंगे इसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है आपको एक यूजर मैनुल मिल जाते हैं अंदर की तरफ सबसे लास्ट में रखे हुए इस तरीके से और दोस्तों कवर जो है बॉक्स के केबल नहीं है लेकिन ख्याला रखेगा टाइप घिपलहीं दीगई लास्ट में रखा हों मिल दा है यह वाइट कलर में चारजर क्योंकि दोस्तों नहीं को देये सिंपल की क्वालिटी भी आपको काफी बढ़िया मिल जाती है और केबल की क्वालिटी भी काफी अच्छी है बस अगर कवर होता हो टाइप सी केबल होती तो बहुत जादा बढ़िया रहता चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिजाइन के बारे में तो इस साले 6000 के फोन में दोस्तों इस design में आपको पीछी की तरफ back side पर दो camera दिये गए है बराबर में लिखा हुआ है AI camera complete design दोस्तो आप देख सकते हैं आपको कैसा लग रहा है थोड़ा simple है लेकिन दोस्तो काफी बढ़िया लग रहा है लगने रहा साले 6000 का phone है यह लोकवाइस आपको design जो है काफी जादा बढ़िया मिल जाता है color भी काफी जादा अच्छा है मुझे personally दोस्तो इसका design जो है काफी जादा बढ़िया लगा बाकि दोस्तो एक चीज़ जो है काफी बढ़ी missing एसके अंदर आप धियान दे सकते हैं दोस्तो इसके अंदर आपको fingerprint scanner back panel पे नहीं मिलता इस phone के अंदर आपको fingerprint scanner दिया ही नहीं गया अगर होता तो बहुत बढ़िया रहता बाकि दोस्तो इसका design आपको कैसा लगा कैसा नहीं comment करके ज़रूर बताइएगा चली दोस्तो on कर लेते हैं Redmi A1 को और देखते हैं चलाने में कैसा लगता है ये phone इसके अंदर आपको display की जो quality दी गई है वो कैसे मिलती है कैसे नहीं बाकि दोस्तो display का size तो इसके अंदर आपको काफी अच्छा मिल जाता है साड़े 6,000 प्राइस है और साड़े 6,000 की इसके अंदर आपको display मिल जाती है तो दोस्तो display का size आपको मिल जाता है 6.5 इंचिस का इसके लाब दोस्तो इसके अंदर आपको IPS HD plus display दी गई है तो quality rate की साबसे इसके अंदर आपको सही मिल जाती है बाकी फिर भी देख लेते हैं दोस्तो colors हो अगर actual में कैसे है reality में display कैसी एच्छ है या फिर नहीं तो दोस्तो बात करें सबसे पहले user interface के बारे में तो इसके अंदर आपको UI का scanner दोस्तो आपको go edition दिया गया है experience आप देख सकते हैं दोस्तो आप ऐसे ओपर की तरह swipe करेंगे आपको सारी applications मिल जाती है app drawer दिया गया है बाकी जो colors है वो थोड़े आपको different मिल जाते है यहाँ पर जो है असा लग रहा है black and white type का phone colors वगर है दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते है settings के अंदर बाकी इसके लागे दोस्तो आपको normal 60 Hz का refresh rate मिलता है क्योंकि इसका price इतना जादा तो नहीं है कम से कम 9000 के phones में आज कल आपको 90 Hz का refresh rate देखने को मिलता है फिर भी चलाने में जो है दोस्तो phone ठीक टाक लग रहा है काफी smooth लग रहा है ऐसी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही तो normally उसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी बाकी display की जो quality है दोस्तो उसको मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल full brightness करके तो design दिसके अंदर आपको जो दोस्तो मिलता है आपको वो मिल जाता है notch वाला edges, bezels जो है वो दोस्तो आपको rate के साब से काफी सही मिल जाते है कम दिये गए हैं बाकी जो सबसे important चीज़ है display के colors और quality, brightness वो चीज़ भी इसके अंदर आपको काफी जादा बढ़िया दी गई है तो display की quality को लेकर overall हर चीज़ में ये phone मुझा काफी जादा बढ़िया लगा size भी सही है, design भी ठीक ठाक है इसके साथ जो important चीज़ है display की quality इसके अंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाती है इसके लग दोस्तों इस एंगल से आप इसका design देख सकते हैं कुछ इस तरी किसे लग रहा है बाकी left side से आप देखेंगे तो इस तरफ आपको SIM के ट्रे दी गई है SIM के ट्रे ऐसे मिल जाती है जिसके अंदर आप दो SIM काड और एक memory काड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं दोस्तों तो ये चीज़ काफी जादा बड़ी है इसके अंदर इसके लग दोस्तों side उसे design जो है current है इसका back side से नीचे की side साथ देहेंगे तो charging port, headphone jack और mic मिल जाता है राइट side पर volume के buttons और power का button है finger paint scanner तो इसके अंदर आपको दिया ही नहीं गया तो ये मुझे इसके अंदर काफी बड़ी वैसा कमे लगी होना चाहिए तक काफी important है उपर की तरफ साथ देहेंगे तो speaker मिल जाता है इसमाँ आपको इस तरफ नीचे की तरफ नहीं दिया गया है, speaker उपर की तरफ है तो थोड़ा different ही है ये phone इसके लग दोस्तों settings में चलते है RAM और storage चेक कर लेते हैं तो दोस्तों इसके अंदर आपको दी गई है इसके अंदर आपको कौनसा version दिया गया है तो दोस्तों इसके अंदर आपको Android का जो है latest version मिल जाता है Android 12 तो ये चीज़ इसके अंदर आपको काफी जादा बढ़िये दी गई है तो यहाँ पर जो है इसके information आपको कुछ इस तरीक से देखने को मिल जाती है इसके लग दोस्तों बात करें battery के बारे में तो इसके अंदर आपको battery दी गई है दोस्तों 5000 image की एक दिन का normal battery backup इसके अंदर आपको अराम से मिल जाएगा तो दोस्तों battery को लेकर ये phone काफी जादा बढ़िया है और यहाँ पर आप ऐसे 12 बजा सकते हैं इस phone के कुछ इस तरह किसा आपको pattern देखने को मिल जाता चलिए इसको restart करते हैं देखते हैं कितना time लगाता है यह restart होने में वसे इसके अंदर आपको processor जो मिलता है वो तो काफी जादा average दिया गया है मेरे tech का 822 अगर आप एक जो है थोड़े बहुत normal user ही है दोस्तो जैसा आपको game वगरा बिल्कुल भी नहीं खेलना multitasking बहुत जादा नहीं करनी WhatsApp, YouTube वगरा यूज़ करना है तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी लेकिन अगर आप एक heavy user है थोड़े बहुत भी आपको game खेलना है तो फिर काम वगरा करना है phone से तो इसके अंदर आपको थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है दोस्तो और gaming के अंदर तो दिक्कत होगी ही क्योंकि इसके अंदर आपको इतना बड़ी आ प्रोस्सर नहीं दिया गया दोस्तो ये phone नॉर्मल यूज़ के हिसाब से क्योंकि इसका price भी कम है तो इससाब से इसके अंदर आपको नॉर्मल ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है काफी एवरेज तो इस चीज के आप जादा उमीद मत रखिएगा और बहुत जादा हैवी यूजर अगर आप है तो कम से गम आप जो है दस जार के बजट में फोन खरीदियेगा तो आपके अपको देखने को नहीं होगी जिसाब वार्सेब यूट्यूब वगएरा चलाते हैं तो इसके अंदर आपको बिल्कुल भी दिक्कत देखने को नहीं मिलती डाइलर में ओपन किये दोस्तो कुछ एप्लिकेशन्स ओपन करके देखते हैं कितना टाइम लगाता है हैंग होता आपको फिर भी बजट के साबसे परफॉर्मेंस काफी सही मिल जाती है कैमरे की इसके अंदर आपको फोटोस की जो क्वालिटी मिलती है वो भी काफी सही दी गई है कलर्स वगरा ऐसे नहीं कि बहुत जादा बेस्ट कैमरा है लेकिन फिर भी दोस्तो इसके प्राइस को देखते हुए कैमरे की परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिल जाती है बहुत से 9000 के फोन में भी ऐसी परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलती दूसरे ब्रांड्स के बजट कितना है कितना नहीं अगर आपको बजटी बहुत जादा कम है साड़े 6000 तक ही आप उसके पर नहीं बढ़ सकते हैं तो दोस्तों इसके इसके अंदर आपको डिस्प्ले की काफी बढ़िया दी गई है तो इस चीज़ को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी दोस्तों कल इसके साथ दोस्तों डिजाइन भी काफी जादा बढ़िया है तो सारी चीज़े प्राइस के इसाफ से फिर भी दोस्तों इसके अंदर काफी बढ़िया ही मिलती है बस जो कमी है दोस्तों वो यह है फिंगर पेंट सके अदर नहीं है तो आप इस चीज़ का खयाल रखिएग तो आजकल फूल लांच होते ही नहीं और यह तो साड़े 6,000 का है तो उससे साब से देखा जाए तो काफी जादा बढ़ी है आप बताएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके रेड्मी A1 आपको कैसा लगा? A1 लगा ये फिर नहीं? कमेंट करके ज़रू बताएगा वैसे डिजाइन भी काफी जादा क्लासिक है इसका लग नेरा साड़े 6,000 का है काफी अच्छा मॉडियूल है कैमरी का भी आपको कैसा लगा? कमेंट करके ज़रू बताएगा वीडियो पर आप लए है सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजे ताकि नए वीडियो आप तक पौशती रहे इसके लग दोस्तों वीडियो गर आपको helpful लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको share ज़रू करिएगा वाटसैप और फेस्बुक पर